है इस विडियो में हम बात करते हैं कारबोग्णजल्क एशिद के अमोनिया के साथ reaction तो जब भी किसी कार्बॉग्णजल्क एशिद का अमोनिया ka साथ reaction कर आजाता है तो अमाइड बनता है कि यहां मैं reaction लिख रहे हैं यह देखे यह reaction है यहां CH3 COOH क्या नाम है इसका CH3 COOH का इसको बोलते हैं Acetic Acid तो इस Acetic Acid का जब Ammonia के साथ में अभीक्रिया कराई जाएगी तो क्या बन रहा है ये बन रहा है देखिए CH3 COOH NH4 ये एक Salt बनता है Intermediate ठीक है जिसको अपन Ammonium Acetate Salt बोलते हैं और इसको अगर heat किया जाए तो क्या बनता है CH3 CO NH2 का formation हो जाता है इसको बोलते हैं Acetamide तो ये जो बीच वाला step है इसको अपन मिस भी कर सकते हैं अगर हम लोग इसकी अपन अभी अभीक्रिया दिखाएं कि Acetic Ammonica NH3 और heat किया जाए तो product बनेगा इसका बन जाएगा Acetamide इसको यहां पर अगर लिख रहे हैं C6H5 COH के साथ आप देखें अगर अगर इसको डाइरेक्ट अपन लिख रहे हैं NH3 और heat तो यह बन जाएगा C6H5 CO NH2 तो कुल मिला के देखने वाली चीज क्या है कि अगर अपन कहीं पर भी यह reaction आता है आपको लिखने के लिए तो यहां पर आप देखें क्या करना है यह OH ग्रुप हटा कर यहां पर NH2 ग्रुप इंट्रड्यूस कर देना है simple है यह reaction है ना इसमें कोई बहुत आगे पीछे सोचने की ज़रुरत नहीं है simple अगर आपके पास में आ रहा है actually यह reaction आपको कहां होती है आप लोगों को what happens when इस तरह से पूछा जाता है क्या होता है जब तो अगर यह लिखा है कि acetic acid है इसमें NH3 और heat है तो आपको देखना है सिरफ OH ग्रुप को remove करके NH2 ग्रुप बनाना है या कई बार ऐसे पूछा जाता है कि C6, H5, COOH उपर आप लिख देंगे NH3 और heat आगे question mark की A product क्या form हो रहा है तो आपको अगर मालूम है तो आप तुरंट लिख सकते हैं इसका उत्तर अब हम लोग इसका mechanism देखते हैं इसका क्या mechanism है यहां पर आप देखिए यहां क्या हो रहा है यह है CH3, C double bond O, OH यहां पर क्या हो रहा है जो oxygen है देखिए CH3, C double bond O, जो यह double bond O वाला oxygen है यह बहुत electro negative है तो यह क्या कर रहा है यह electrons को अपनी तरफ पुल करेगा यह electrons को अपनी तरफ पुल करेगा तो जो carbon है उसके electron noon हो गया तो वहां पर एक positive charge आ जाएगा अब इस पर जो NH3 है, NH3 के उपर आप देखिए lone pair of electron है तो यह किसकी जैसे act करेगा यह एक nucleophile की जैसे act करेगा यह एक electron donor है तो यहां पर अब यह क्या करेगा कि यह अपने electrons इस carbon की तरफ देगा ठीके समझा गया oxygen ने electrons को अपनी तरफ खीचा तो यहां carbon के उपर electrons noon हो गये कम हो गये तो इसको मदद करने के लिए जो NH3 है यह अपना हाथ बढ़ाएगा और यह अपने electrons इसको देदेगा अब आप देखिए कि यह अगला जो step है वो यह बन रहा है यह देखिए कि CH3 है CO क्योंकि O ने electron pull किया है इसलिए उसको पर minus charge आ गया और यहां पर जो OH है यह ऐसे कैसे है OH के उपर lone pair of electrons है और यहां पर जो यह NH3 था यह इसके साथ जुड़ गया इस NH3 को यहां पर मैंने NH2 और H के form में दिखाया है तो अब क्या है कि क्योंकि यहां पर NH2 ने electron donate किया है इसलिए इसके उपर positive charge आ गया है तो nitrogen है यह electronegative है और क्योंकि इसके उपर positive charge आ गया है तो यह यह बरदाश्च नहीं कर सकता क्योंकि यह electronegative है तो यह इसके लिए क्या करेगा अपनी सकमी को पूरा करने के लिए जो इसके साथ hydrogen attached है उसका electron pair अपनी तरफ खीच लेगा और इसको कुर्बानी देदेगा इसको कहेगा जाओ बाए टाटा तो यहां से क्या हो रहा है कि यह जो electron nh2-h यह जो electron है यह इसको अपनी तरफ पुल कर रहा है और यह h free हो गया और h क्योंकि free हो गया तो यह किसके पास जाएगा इसके पास electron की कमी हो गई यह अपने electron दे चुका है तो यह दोड़के जाएगा इस oxygen के पास जिसके पास already electrons है ठीके समझ आ गया क्या हो रहा है देखिए फिर से एक बार बताती हूँ मैं आपको यहाँ पे CS3, C double bond हो यह जो oxygen है यह electronegative है यह electrons को अपनी तरफ खीचेगा तो यह जो इस attached carbon है इसके उपर positive charge आ जाएगा अब इस positive charge के उपर यह जो NH3 है यह electron rich है यह attack करेगा तो यह आपका second step हो गया अब यहाँ पे क्या है जो NH2 है यह positive charge है इसके उपर तो यह इसको positive unstable है क्योंकि nitrogen electronegative है इसके उपर positive charge आ रहा है तो यह अपने इसको खतम करने के लिए deficiency को क्या करेगा जो यह hydrogen है इसका electron pair अपनी तरफ pull करेगा और यह hydrogen को free कर देगा अब जो hydrogen है क्योंकि यह electron deficient है यह oxygen की तरफ दोड़ेगा उसके साथ जुड़ जाएगा और अगला step है उसको अपन क्या बोलते हैं proton transfer या totomerism अगले step में क्या हो रहा है यह formation हो रहा है आप देखिए यहाँ पर CH3 आ गया C आ गया O आ गया जिस पर negative charge है यहाँ OH2 है और आप देखिए NH2 है अब क्या हो रहा है कि जो oxygen है क्योंकि यह electronegative है यह अपने electrons इधर donate करेगा इस बंद को जो आप देख रहे हैं और यहाँ OH2 एक बहुत अच्छा leaving group होता है तो यह क्या करेगा यह OH2 अपनी moiety लेगा यहाँ से और यह निकल जाएगा ठीक है तो अगले स्टेप में क्या हो रहा है इसमें से OH2 निकल रहा है तो यह बन गया CS3-CO-NH2 ठीक है यह समझ आ गया reaction यह इसका बहुत सिंपल सा mechanism था तो यह एक प्रकार का reaction है जो दूसरा reaction कार्बॉक्सलिक एसिद का अमोनिया के साथ देखा जाता है वो यहाँ पर अपन देख रहे हैं यहाँ पर अपन एक बेंजीन का compound ले रहे हैं जिस पर दो OH group orthoposition पर प्रेजेंट है इसका नाम क्या है इसका नाम है ठालिक एसिड अब ठालिक एसिड के अपन अभीक्रिया करा रहे हैं वही NH3 और heating तो यहाँ पर क्या हो रहा है सेम reaction होगा क्या हो रहा है यहाँ पर NH2 group का addition हो रहा है तो यहां देखिए दोनों ग्रुप पे OH ग्रुप रिग निकला और दोनों पे NH2 ग्रुप आ गया इसको क्या बोलते हैं इसको बोलते हैं थेलामाइड ठीक है स्पेलिंग देखिए थेलामाइड ए यहां पे थेलामाइड अब अगले स्टेप में इसको अगर हम लोग strong heating कर देते हैं तो इसमें से क्या हो रहा है कि उपर वाले ग्रुप में भी CO NH2 है नीचे वाले में भी CO NH2 है तो ये एक ग्रुप में से NH2 और एक में से H ठीक है ये लेके NH3 निकल जाता है ठीक है किसी भी एक में से NH2 और दूसरे में से H निकलेगा तो ये माइनस NH3 हो गया और ये product बन गया आप देखिए NH3 निकल रहा है न तो देखे ये benzene ring रह गई दोनों CO रह गए और एक खाली NH2 ग्रुप हो गया जो nitrogen है ये इसमें तीन valency है तो इसकी तीन valency satisfy हो रही है एक hydrogen से और दो carbon से और इसका नाम है थैली माइड तो दोनों की spelling में अंतर देखिए जो ये बीच में बन रहा है ये थैला माइड है जिसमें बीच में A आ रहा है और जो ये बन रहा है on heating ये थैली माइड है इसमें बीच में आई आ रहा है और ये क्या है ये मैं आपको बता रही हूँ ये जो है थैली माइड ये आपको यूज में आएगा जब आप nitrogen containing organic compounds पढ़ेंगे उसमें ये आपके chapter में आएगा और ये method of preparation इसका ये कैसे बनाये जाता है वो ये method of preparation होता है ठीक है तो ये दो बहुत interesting reactions हैं carboxylic acid के ammonia के साथ में actually क्या है जो organic chemistry है ये देखने में tough लगती है पर एक बार आपको ये समझ में आ जाए कि कौन सा group किस पर positive charge आ रहा है किस पर negative charge आ रहा है कौन से electron transfer होंगे एक बार आपका fundamental clear हो जाए तो ये बहुत ही असान लगती है जब तक आपको ये fundamental clear नहीं होगा आपको बहुत दिमाग भी tension रहेगी कि ये क्या हो रहा है ये समझ में नहीं आ रहा है तो बस एक बार आपको fundamental clear कि जैसे कौन सा electronegative है वो electrons को pull कर रहा है तो उसका जो adjacent, adjoining कोई भी atom होगा उस पर positive charge आ जाएगा तो उस पर electron transfer कोई भी loan pair या negative charge करेगा तो इस तरह का अगर एक बार आपको समझ में आ गया तो बहुत असानी से आप इसको समझ सकते हैं Thank you